भोजपुरी फिल्म सलामे महबबत की अविनेत्री नीतू मौर्या ने अपने पैत्रक आवाज पर किया प्रेस कॉन्फरेंस अपने आने वाली फिल्म सलामे महबबत को लेकर किया प्रेस कॉन्फरेंस नितु मौरिया ने बताया कि मैं उत्तरपर्देश के गौंडा जुले के वजीर गंज थाना के नैपूर मुरावन पुर्वा गाउं की रहने वाली हूँ और मेरी फिल्म रिलीज होई है सलामे महबद जिसको लेकर मैं बहुत खुस हूँ मैं अपनी फिल्म के डायरेक्टर प्रड्यूशर संतोष कृष्णा धमोलकर का धन्यवाद करती हूँ और मुझे ये मौका दिया इस लायक समझा मैं बहुत खुस हूँ क्योंकि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं इंटरस्टी में जा पाऊंगी बच्पन से सपना तो था लेक क्या ज्यादातर भोजपूरी फिल्मों में थोड़ा पारिवारिक के साथ नहीं देख सकते हैं हमारी ये फिल्म ूदि परिवार ऑलन इंडिया में लगने वाली हमारी फिल्म के साथ बैट कर देखें पूरी फिल्म साइफ सुतरी है यह मूवी मतलब ऐंजी को ब्all बहुत को पशंद आ ये दीखाते हैं और हमारी पुस्पुरी वाल को आप बोगों को पसंद करेगी बना सक्फ्रेइँ और अच्छा मैसेज दीजिए तो हमारी मूवी में यह मैसेजिंग लव स्टोरी है बहुत रोमेंटिक और बहुत प्यारी मूवी है और फुल इमोशनल मूवी है अब ज्यादो तो मैं इस बारे में बता नहीं सकती हूँ क्योंकि वह आपको देखना पड़ेगा तो बहुत अब इंडस्ट्री में आगे हैं तो बस जितना आगे जा सकते उतना हमारी लिए कम है जी काम तो नहीं है लेकिन मेरा रवी किशन के साथ मुझे करना है रवी किशन मेरा फेवरिट एक्टर है वो भोशपुरी हॉलिवॉड और यह क्या बोलते है टॉलिवॉड में भी वह म मेरा नाम है नीतू मार्या थाइंक यू सो मच थाइंक यू दरसुकर थाइंक देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर